हेलो स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट कर चुके हैं ICT प्रैक्टिकल का सेकेंड यूनिट, जिसके अंदर अपना टॉपिक है internet. लास्ट लेक्चर में हमने internet का कॉन्सेप्ट और डेफिनेशन देखी। आज हम देखेंगे कि इंस्ट्रक्शंस करने के लिए या शिक्षा में internet का क्या योगदान है, किस तरीके से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि internet पर आप कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से सर्च कर सकते हैं, कोई भी डाउट है आप गूगल जाओ, सर्च करो, आपको आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसके साथ ही जो शिक्षा हमें यहाँ मिलती है, जो सामग्री हमें मिलती है, वो बहुत ही अत्याधुनिक होती है, श्रेष्ठ होती है। आपके पास इतना वाइड डेटाबेस होता है कि आप अपने हिसाब से अपनी इन्फॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं। हम internet के ज़रिए अपना बौद्धिक, सामाजिक, वैज्ञानिक और शैक्षिक ज्ञान बढ़ा सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में internet का अगर हम प्रयोग देखें तो सबसे पहला प्रयोग है डिस्टेंस लर्निंग या दूरस्थ शिक्षा। तो जहाँ पर हम पढ़ाने के नए नए तरीके बच्चों को सिखाते हैं या घर बैठकर हम बच्चों को एजुकेशन दे सकते हैं। अभी जैसे लॉकडाउन पीरियड है या कोई भी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ बच्चे स्कूलों में नहीं जा सकते किसी भी वजह से, तो उस सिचुएशन में internet की हेल्प से डिस्टेंस लर्निंग करवाई जा सकती है। इसकी विशेषता होती है कि प्रक्रिया को बुद्धिसंगत बनाया जाता है, श्रम का विभाजन होता है और बहुमात्रा में उत्पादन किया जाता है। यानी कि जो टॉपिक्स होते हैं वो इस तरीके से रखे जाते हैं कि बच्चे उसे आसानी से समझ सकें। श्रम का विभाजन होता है, यानी टॉपिक वाइज टॉप कंटेंट को डिवाइड किया जाता है और बहुमात्रा में उत्पादन की एक बार आपने वीडियो बना दी, टॉपिक कोर्स आपने तैयार कर दिया ऑनलाइन, तो उसको कितने भी पार्टिसिपेंट्स आसानी से व्यू कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में उसका प्रचार प्रसार कर कर आप बच्चों को एजुकेट करने का यूज़ अपना लक्ष्य पूरा कर सकते हैं। तो internet दूरस्थ शिक्षा और दूरस्थ शिक्षण को बहुत ज़्यादा आसान बनाता है। आप घर बैठे उस कोर्स को स्टडी कर सकते हैं, उसमें अपने डाउट्स हैं वो ऑनलाइन पूछ सकते हैं और अपने नॉलेज को बढ़ाकर अपना डेटाबेस तैयार कर सकते हैं और अपना कोर्स पूरा कर सकते हैं। तो शिक्षा ग्रहण करने के लिए डिस्टेंस लर्निंग में internet अपना पूरा योगदान देता है। सेकेंड यूज़ है विकसित संप्रेषण या एडवांस्ड कम्युनिकेशन। तो इसमें बच्चे जो इन्फॉर्मेशन होती है वो बहुत हाई लेवल की होती है, क्योंकि उन जब आप किसी लेक्चर को सुनते हो, देखते हो, तो उसमें ऑडियो के साथ साथ वीडियो भी आपके सामने प्रेजेंट होती है। सभी एरियाज़ के बच्चे अपना डाउट्स इसमें क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अपना योगदान उसमें दे सकते हैं। तो जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल की है और internet से जुड़े होने के कारण हज़ारों स्टूडेंट्स एक साथ कनेक्टेड होते हैं और हाई लेवल पर अपनी अपनी जगह बैठे बैठे वो बाकी सबसे कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे आप व्हाट्सएप डे पे देखते हैं या फिर यूट्यूब पे देखते हैं, जब ऑनलाइन वीडियोस चल रही होती हैं तो उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं और उन कमेंट्स में आप इंफॉर्मेशन या कम्युनिकेशन आसानी से कर सकते हैं। थर्ड है ऑनलाइन शिक्षा का तीव्र विकास। तो आज के टाइम पे इसका बहुत तेज़ी से विकास हो रहा है क्योंकि internet की कमी, internet की हेल्प से अध्यापकों की जो कमी है वो दूर हो सकती है। internet पर आपको अच्छे अच्छे लेक्चर्स मिल जाते हैं, जो टीचर्स उस पर लेक्चर्स डालते हैं उनको बहुत लोगों तक पहुंचाकर शिक्षा का तीव्र विकास किया जा सकता है। तो आज के टाइम पे ऑनलाइन लेक्चर्स की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और उसी हिसाब से जो प्रशिक्षित टीचर्स हैं वो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते हुए ऑनलाइन शिक्षा में अपना योगदान दे रहे हैं। अगली विशेषता जो इसमें है वो है स्वतंत्र अधिगम। यह आपकी ऑनलाइन लर्निंग को या internet लर्निंग को डेली रूटीन लर्निंग से थोड़ा डिफ्रेंशिएट करती है, क्योंकि जब आप क्लासरूम में पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको पर्टिकुलर टाइम पे ही जाना पड़ता है, उसी हिसाब से टीचर के हिसाब से या लेक्चर के हिसाब से आपको एडजस्ट करना पड़ता है। लेकिन ऑनलाइन लर्निंग में आपके पास ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है, आप अपनी सहायता खुद कर सकते हैं, यानी जब भी आपको टाइम मिलता है उस टाइम पे आप स्टडी कर सकते हो। कोई टॉपिक आप अटक जाते हो तो उस टॉपिक को गूगल करके सर्च करके आप उसके ऊपर अपनी डिटेल्स निकाल सकते हैं, अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। यानी पूरी तरीके से आप फ्री हैं। आपको दिन में पढ़ना है दिन में पढ़ो, रात में पढ़ना है रात में पढ़ो, जो टॉपिक आपको पहले पढ़ना है वो पहले पढ़ो, बाद में पढ़ना है वो बाद में पढ़ो। इसके लिए ये स्वतंत्र अधिगम प्रोवाइड कराता है जो बच्चों को काफ़ी मोटिवेट करता है। इसमें विद्यार्थी स्व सहायता अधिगम संसाधन प्रदान किया जा सकता है। फिफ्थ है ज्ञान प्रबंधन और विषय वस्तु प्रबंधन। तो ज्ञान प्रबंधन या नॉलेज मैनेजमेंट, तो जो भी इसके ऊपर लेक्चर्स बनते हैं या वीडियोस बनती हैं, कंटेंट होता है, इन्फॉर्मेशन होती है, उसको मैनेज करके रखा जाता है internet पर। और विषय वस्तु प्रबंधन की टॉपिक्स इस तरीके से रखे जाते हैं, विषय वस्तु या कंटेंट ऐसा बनाया जाता है जो कि बच्चों के लिए इंटरेस्टिंग होता है और हर किसी के लिए फ़ायदेमंद होता है। internet का नॉर्मल प्रोग्रामिंग से कैसे ज़्यादा यूज़फुल है, अब हम देखते हैं internet के यूजेस क्या-क्या हैं। तो internet विश्व में बहुत तेज़ी से प्रयोग में बढ़ता जा रहा है और जीवन के हर क्षेत्र में, चाहे वो एंटरटेनमेंट हो, कनेक्टिविटी हो, एजुकेशन हो, जॉब्स हो, हर क्षेत्र में internet अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। इसके फ़ायदे क्या हैं कि ये सबसे तेज़ है और सबसे सस्ता संचार का साधन है। आजकल आप एक सिंपल सा फ़ोन खरीद कर उसमें भी नेट चला सकते हैं और अपने दुन-, बाकी दुनिया से कनेक्टेड रह सकते हैं। इसके द्वारा संयुक्त विकास और नव परिवर्तनशील उत्पादनों और सेवाओं के बेहतर अवसर आपको प्राप्त होते हैं। संयुक्त विकास और नव परिवर्तनशील उत्पादन, संयुक्त विकास यानी कि कंटिन कोऑपरेटिव डेवलपमेंट होती है, इसमें हर किसी का फ़ायदा है। internet पर जो वीडियो अपलोड करेंगे उनका भी फ़ायदा है, जो उसको स्टडी करेंगे उनका भी फ़ायदा है। और नए परिवर्तनशील है क्योंकि इसमें जो इन्फॉर्मेशन तेज़ी से बदल रही है, हर रोज़ नया डेटाबेस तैयार हो रहा है, तो वो आपको लाइफ में नए नए कंटेंट्स के बारे में, नई चीज़ों के बारे में जानकारी समय पर दे सकता है। internet पे आप मल्टीमीडिया संबंधी कार्यक्रम होते हैं जिसमें आप डॉक्यूमेंट स्टडी कर सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, ऑनलाइन लेक्चर्स देख सकते हैं, तो मल्टीमीडिया साधनों का इसमें प्रयोग होता है। बेनिफिट अगला बेनिफिट है कि internet एक तीव्र और उत्पादक संचार माध्यम है। तीव्र यानी कि जैसे आप यहाँ से मेल भेजो और वहाँ आपके सर्वर पर पहुँच जाती है। कोई आपको व्हाट्सएप मैसेज करता है, उसके विद इन सेकेंड्स वो internet की हेल्प से आप तक पहुँच जाती है। तो ये बहुत ही फास्ट और उत्पादक संचार माध्यम है। और ईमेल के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे कि ईमेल के द्वारा, ईमेल सेवा से लोगों को कितना फ़ायदा मिल रहा है। फिफ्थ है, ऑनलाइन शिक्षा ने दूरसंचार शिक्षा को नया स्वरूप प्रदान किया है, जो हमने प्रीवियस टॉपिक्स में देखा था कि आप घर बैठे पढ़ सकते हो, नए नए लेक्चर्स आपको मिलते हैं, कभी भी अपने डाउट्स आप क्लियर कर सकते हो। ये सभी दूर दूरसंचार के एरिया में ऑनलाइन शिक्षा का योगदान है। internet के द्वारा शैक्षिक सामग्री को कम लागत पर उपलब्ध करवाया जा सकता है क्योंकि सस्ती होती है, तो विदेशों में जितने भी मैगजीन्स हैं या देश विदेश की कोई भी मैगजीन है, पत्रिका है, रिसर्च रिपोर्ट्स हैं, उनको आप आसानी से कम लागत में स्टडी कर सकते हैं। internet के उपयोग से वर्ल्ड वाइड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना संभव है, यानी आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हो, वहाँ से आप और किसी दूसरे कोने में बैठे व्यक्ति के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, आमने सामने ऐसे बात कर सकते हैं जैसे आप एक ही कमरे में बैठे हों। इसका अगला यूज़ है ऑनलाइन ख़रीदारी, ऑनलाइन मार्केटिंग, जो इंडिया में बढ़ता हुआ ट्रेंड है। चाहे आप ड्रेस खरीदना चाहते हो या खाना खरीदना चाहते हो या फिर कोई घरेलू सामान खरीदना चाहते हो, सब कुछ ऑनलाइन आपको अवेलेबल होता है। तो ये internet की हेल्प से पॉसिबल है। इसमें अगला जो यूज़ है वो है फीडबैक। फीडबैक काफ़ी आसानी से इसमें तभी के तभी आपको मिल सकता है। जो लाइक्स हैं, कमेंट्स हैं, इनकी हेल्प से आपको फीडबैक मिलता है कि आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो कैसे हैं, जो ऑनलाइन लेक्चर्स आपने दिए हैं वो कैसे हैं, या कितना उसका फीडबैक है, क्या कमियां हैं जो आप इसको दूर कर सकते हो, या क्या अच्छे क्या आपके अंदर आपके वीडियोस में प्रेजेंट हैं। और लास्ट है फाइल का स्थानांतरण। तो internet की हेल्प से आप कंप्यूटर फाइल्स को आसानी से कहीं भी भेज सकते हो। तो ये कम समय में आपकी डेटा को, आपकी इन्फॉर्मेशन को बहुत सारे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो एक वीडियो, इस वीडियो को दोबारा एक बार देखिए और ये कुछ लिमिटेड यूजेस हमने इसमें बताए हैं, एडवांटेजेस बताए हैं। इसके अलावा internet बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, ये आप सब जानते हैं। और प्लीज़ इस मीडिया का अच्छे से यूज़ करें ताकि आप अपने लाइफ में इससे फ़ायदा उठा सकें। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में डाल दें। Thank you.